जिस तरह हर किसी का खाने का जो टेस्ट रहता है वो अलग-अलग रहता है, किसी को वेज पसंद है तो किसी को नॉन वेज पसंद है, है ना। सेम उसी तरह बात अगर Share market की हो तो Share market में अपने पैसों को इन्वेस्ट करने के लिए या फिर इंट्राडे ट्रेडिंग करने के लिए हर किसी का demat account का जो चॉइसेस रहता है ना वो भी अलग-अलग रहता है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपको स्टार्टिंग टाइम में, यानी कि जब आप Share market की जर्नी में शुरुआत करते हो उस टाइम आपको कोई गाइड करने वाला नहीं रहता या फिर आपको कोई बताने वाला नहीं रहता कि आपके लिए कौन सा demat account best रहेगा। अगर आप भी Share market में अपनी जर्नी की शुरुआत करना चाहते हो और आप यही डिसीजन नहीं ले पा रहे हो कि आप आखिर कौन से ब्रोकर के पास अपने demat account को खुलवाएं, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को इंडिया का जो टॉप फोर ब्रोकर है ये चारों ब्रोकर के बारे में इस तरीके से कंपैरिजन करके बताऊंगा। ये चारों ब्रोकर के बारे में हर एक पॉइंट, जो पॉइंट को जानना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, हर एक पॉइंट को बिल्कुल आसान भाषा में एक्सप्लेन करूंगा। जब आप ये चारों ब्रोकर के बारे में जान जाओगे ना तो आपके लिए ये डिसीजन लेना बिल्कुल आसान हो जाएगा कि आपके लिए आखिर कौन सा demat account best है। देखिए, सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि ब्रोकर आखिर कितने तरह के होते हैं। तो टोटल दो तरह का ब्रोकर होते हैं, एक होते हैं डिस्काउंट ब्रोकर और एक होते हैं full service broker. Full service broker का मतलब ये होता है जो आपको बॉन्ड इन्वेस्टिंग का फीचर देते हैं और इस टाइप का एक्स्ट्रा कुछ अलग-अलग फीचर्स भी देते हैं। जो फीचर्स अगर आप एक बिगिनर हो, अगर आप Share market में नए हो तो एक बिगिनर के लिए ये सारा एक्स्ट्रा फीचर्स की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। समझ गए? अब समझते हैं ये चारों ब्रोकर का सर्विसेज के बारे में, हिडन चार्जेस के बारे में। जब आप ये चारों ब्रोकर के बारे में जान जाओगे ना सही तरीके से, तो आप भी ये डिसीजन ले पाओगे कि आपके लिए आखिर कौन सा ब्रोकर सही रहेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कौन सा ब्रोकर कब आया था, यानी कि कौन सा ब्रोकर कब लॉन्च हुआ था। तो सबसे पहले बात करते हैं Angel one की। Angel one लॉन्च हुआ था 1996 में, Groww लॉन्च हुआ था 2016 में, Upstox लॉन्च हुआ था 2009 में और Zerodha लॉन्च हुआ था 2010 में। उसके बाद बात करते हैं ब्रोकर का टाइप, यानी कि Angel one एक फुल सर्विस ब्रोकर है, Groww एक डिस्काउंट ब्रोकर है, Upstox भी डिस्काउंट ब्रोकर है और Zerodha भी डिस्काउंट ब्रोकर ही है। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं कि किसके पास कितना एक्टिव क्लाइंट्स है, यानी कि किसके पास कितना ज़्यादा कस्टमर है, एक्टिव कस्टमर है। तो Angel one के पास 30 लाख से भी ज़्यादा एक्टिव क्लाइंट्स है, एक्टिव यूज़र है। Groww के पास लगभग इक्यावन लाख से ज़्यादा एक्टिव क्लाइंट्स है। Upstox के पास 30 लाख से भी ज़्यादा एक्टिव यूज़र्स है और Zerodha के पास 64 लाख एक्टिव यूज़र्स है। उसके बाद बात करते हैं कि अकाउंट को ओपन करने के लिए कितने चार्जेस लेते हैं ये ब्रोकर्स। तो Angel one में अगर आप अकाउंट को ओपन करते हो तो बिल्कुल फ्री में ओपन कर सकते हो। Groww में अगर आप अकाउंट को ओपन करते हो तो वहाँ भी आप बिल्कुल फ्री में कर सकते हो। Upstox में अगर आप अकाउंट को ओपन करते हो तो ये लोग कभी-कभी फ्री भी देते हैं और कभी-कभी 49 टू 249 चार्ज भी लेते हैं। और अगर आप Zerodha में अपना अकाउंट को ओपन करते हो तो यहाँ पे आपको दो सौ रुपया अकाउंट ओपनिंग का चार्ज देना पड़ेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी चीज़ बता दूं कि आप चाहे तो हमारे लिंक से भी जाके डाउनलोड करके अपना डीमेट अकाउंट को खुलवा सकते हो। और अगर आप हमारे लिंक से डाउनलोड करके डीमेट अकाउंट को खुलते हो तो इससे आपको हमारी तरफ से, मेरी टीम की तरफ से Stock MARKET का फ्री कोर्स प्रोवाइड किया जाएगा, जो आपको हमारे इंस्टाग्राम आईडी Akash Prasad 03 पर आप मैसेज करोगे, वहाँ पर मैं अपना जो कोर्स का लिंक है वो सेंड कर दूंगा। तो जल्दी से जाइए, डाउनलोड कीजिए और अपना डीमेट अकाउंट को खुलवा लीजिए। उसके बाद आप बात करते हैं एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस के बारे में, यानी कि आप कहीं भी अपना डीमेट अकाउंट को बनाओ, आपका डीमेट अकाउंट को मेंटेनेंस भी तो करना पड़ेगा। वो मेंटेनेंस कौन करेगा? आप जहाँ जिस ब्रोकर के पास अपना अकाउंट को बनाओगे वही लोग करेगा। तो उसका चार्ज कौन सा ब्रोकर कितना लेता है उसको समझते हैं। देखिए, Angel one आपका जो एएमसी चार्ज रहता है वो लेता है बीस रुपया प्लस जीएसटी, ये ईयरली आपको देना पड़ेगा, ठीक है। Groww लेता है, बिल्कुल फ्री है, Groww कोई एएमसी चार्ज नहीं लेता। Upstox भी कोई भी एएमसी चार्ज आपसे नहीं लेता। और अगर आप Zerodha में अपना अकाउंट को बनाते हो तो ये क्वार्टरली यानी कि हर तीन महीना बाद बाद 75 प्लस जीएसटी आपका एएमसी चार्ज लेता है। उसके बाद समझते हैं इक्विटी डिलीवरी चार्जेस के बारे में। डिलीवरी का मतलब ये होता है कि अगर आप Share market में लॉन्ग टाइम के लिए कोई शेयर को खरीदते हो उसको बोला जाता है डिलीवरी। तो अगर आप डिलीवरी में कोई शेयर को खरीदते हो तो आपको कितना चार्जेस देना पड़ेगा। तो Angel one इसके लिए बिल्कुल फ्री है, डिलीवरी में कोई शेयर को खरीदोगे आपको बिल्कुल फ्री है, कोई चार्जेस देना नहीं पड़ेगा। Groww भी बिल्कुल फ्री रखा है, वहाँ भी आपको कोई चार्जेस नहीं देना पड़ेगा। Upstox में आपको बीस रुपया या फिर 2.5% जो भी ये दोनों में से कम होगा वो चार्जेस आपको देना पड़ेगा। और Zerodha भी बिल्कुल फ्री है, वहाँ भी आपको डिलीवरी में कोई भी चार्जेस नहीं देना पड़ेगा। उसके बाद इक्विटी इंट्राडे चार्जेस के बारे में बात करते हैं। इंट्राडे का मतलब आप लोगों को पता ही होगा कि एक ही दिन में कोई शेयर को खरीदना और एक ही दिन में उसको सेल कर देना, एक ही दिन में शेयर को खरीदना बेचना, इसको बोला जाता है इंट्राडे, ठीक है। तो इक्विटी इंट्राडे चार्जेस कौन से ब्रोकर का कितना कितना है, तो देखिए equity intraday charges Angel One लेता है बीस रुपया या फिर 0.25%, जो भी इन दोनों में से कम होगा वो आपको चार्ज देना पड़ेगा। Groww रखेगा आपको बीस रुपया या फिर 0.05%, जो भी ये दोनों में से कम होगा वो चार्ज आपको देना पड़ेगा। Upstox लेता है बीस रुपया या फिर 0.05%, जो भी ये दोनों में से कम होगा वो चार्ज आपको देना पड़ेगा। और Zerodha रखता है बीस रुपया या फिर 0.03%। उसके बाद समझते हैं कि ऑटो स्क्वायर ऑफ का चार्जेस। ऑटो स्क्वायर ऑफ का चार्जेस का मतलब ये होता है कि आप जिस भी ब्रोकर के पास अपना डीमेट अकाउंट को बनवाते हो और इंट्राडे ट्रेड लेते हो तो आपको एक ही दिन में शेयर को बेचना पड़ेगा, यानी कि Share market का जो टाइमिंग है साढ़े तीन बजे से पहले ही आपको उस शेयर को बेचना होगा अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हो। अगर आप नहीं बेचते तो आपका जो ब्रोकर है वो मार्केट बंद हो जाने से पहले ही स्क्वायर ऑफ कर देगा, यानी कि आपका जो शेयर है उसको सेल कर देगा, ठीक है। तो अगर आप सेल नहीं करते तो आपका ब्रोकर स्क्वायर अप कर देगा, इसका एक चार्ज भी होता है। तो उसको समझते हैं कि ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्जेस कौन सा ब्रोकर कितना लेता है। तो Angel one लेता है ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्जेस बीस रुपया प्लस जीएसटी, Groww लेता है पचास रुपया प्लस जीएसटी, Upstox लेता है पचास रुपया प्लस जीएसटी और Zerodha भी लेता है पचास रुपया प्लस जीएसटी। उसके बाद फ्री ट्रेडिंग कॉल्स की बात करें तो ये जो सर्विस है ये सिर्फ Angel one ही प्रोवाइड करता है। बाकी जो Groww है, Upstox है या फिर Zerodha है, ये फ्री ट्रेडिंग कॉल्स का जो सर्विस है ये प्रोवाइड नहीं करता। अब लास्ट में मैं आप लोगों को डीपी चार्जेस के बारे में बताऊंगा, उसके बाद मैं अपना पर्सनल ओपिनियन भी शेयर करूंगा कि मुझे आखिर पर्सनली कौन सा ब्रोकर सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। ठीक है, तो देखिए डीपी चार्ज की अगर बात करें तो Angel one लेता है बीस रुपया प्लस जीएसटी, Groww लेता है thirteen point five plus GST, Upstox लेता है eighteen point five plus GST और Zerodha लेता है thirteen point five plus GST। ये तो हो गया डीपी चार्जेस के बारे में। तो देखिए यहाँ तक तो आपने ये चारों ब्रोकर का हर एक हिडन चार्जेस, हर एक सर्विसेज के बारे में बिल्कुल बारीकी से समझ लिए। अब आप खुद से ये डिसीजन लो कि आपको आखिर ये चारों ब्रोकर में से किसका सर्विस सबसे ज़्यादा पसंद आई, किसका चार्जेस आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई। उसके बाद आप खुद से ये डिसीजन ले लेना कि आपके लिए कौन सा ब्रोकर आखिर सही रहेगा। अब बात अगर मैं खुद का करूँ तो मुझे सबसे ज़्यादा इजी टू यूज़, सबसे ज़्यादा अच्छा इंटरफेस Groww का ही लगता है। उसके बाद मुझे Angel one भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। इसका मतलब ये नहीं कि बाकी ब्रोकर ख़राब हो गए, सबका अपना अपना अलग अलग चॉइसेस रहता है, है ना। अब यहाँ पे काफ़ी लोग ऐसे भी होंगे जिसको यही नहीं पता कि डीमेट अकाउंट क्या होता है और जिसको यही नहीं पता कि डीमेट अकाउंट आखिर बनाना क्यों चाहिए। तो अगर आप भी डीमेट अकाउंट के बारे में जानना चाहते हो कि डीमेट अकाउंट क्या है और डीमेट अकाउंट हमें क्यों बनानी चाहिए, तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी डेडिकेटेड और स्पेशल वीडियो बनाया है। ये लेफ्ट वाली वीडियो देख लेना। ये वाला वीडियो देखने के बाद आप डीमेट अकाउंट के बारे में बिल्कुल A to Z आसान भाषा में सीख जाओगे।